ओम नमस्षिवाय दोस्तों कैसे हैं आप सभी आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है गाइस और आज जो है हमारा फुल मून है तो फुल मून आप सभी जैसा की जानते हैं पावर्फुल चैनल ले कर आता है पावर्फुल एनर्जी शिफ्ट्स ले कर आता है collective लेवल पर क्या ब्लेसिंग्स क्या चैनल यदि एनरजी वाइस आने वाले हैं आज का वीडियो रहेगा हमारे फुल मून एनरजी अपडेट पर ठीक है तो सबसे पहले बात करें हमारा जो फुल मून है ये फुल मून आपकी लाइफ में बहुत ही एक पावरफुल चेंजिस लेकर आ रहा है कैसे चेंजिस यहाँ पर न्यू डोर आपके लिए ओपन होने जा रहा है न्यू गेट वो न्यू पोटल आपके लिए यहाँ से ओपन हो रहा है यहाँ पर डिवाइन टाइमिंग आप लोगों के लिए रोल प्ले कर रही है जो slowly slowly आपने खुद पर काम किया है महनत की है, hard work किया है आप देखेंगे धीरे धीरे आप जो है अब result की तरफ आगे बढ़ रहे हैं Because divine timing यहाँ पर role play कर रही है और divine जो भी करते हैं अपने time के accordingly जो आप के लिए best होता है आपको मिलता है balance आप अपनी life में feel करेंगे, 3D life में भी, 5D life में भी एक balance को आप maintain कर पाएंगे overthinking अगर आप बहुत ज़्यादा कर रहे हैं क्योंकि यहाँ मुझे ऐसा feel हो रहा है collectively आप लोग बहुत ज़्यादा overthinking कर रहे हैं तो guys आपको overthinking से बचना है कि sometimes overthinking आपको एक से negative thoughts की तरफ ले जाती है तो यहाँ पर एक guidance भी है कि आपको जो है overthinking से बचना है because full moon या new moon पर आप जैसी energy में होते हैं वो multiply होती जाती है तो अगर आप थोड़ा सा भी overthinking कर रहे हैं तो वो इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी full moon के energy से कि फिर आप negative vibes में ना चले जाएं तो guidance यह है कि overthinking नहीं कर लें है just surrender to divine अगर आप किसी तरह के stress में हैं या आप किसी तरह की confusion में है जिसकी वज़े से आप बहुत ज़रा सोच रहे हैं कि आगे life में क्या होगा कैसे होगा इन सब चीज़ों को आपको रिटर से divine पर surrender करें and acceptance mode में रहें don't worry आने वाला time बहुत ही peaceful and powerful blessings लेकर आ रहा है new gateway, new portal यहां से आपके लिए new door of blessing open होने जा रहा है new door of opportunities आपकी life में बहुत सारी opportunities आप receive करने वाले हैं आने वाले time period में आपको automatically कुछ ऐसी intuition आ रही होगी या कुछ science ऐसे मिल रहे है because मुझे collective level पर बहुत से साइन्स मिल रहे है जहां पर new gateway, new door of blessings इस तरह की energy receive हो रही है इस तरह की words सुनाई दे रहे हैं और अगर हम बात करें यहां पर divine की तो divine यहां पर अपना role बहुत ही जादा powerful play कर रहे है powerful divine timing यहां पर work कर रही है आप देखेंगे कि miraculously बहुत ही sudden changes आपके life में होगे आपको सिर्फ acceptance mode में रहना है suddenly कुछ भी shift आ रहा है आपकी energy में लेकिन वो जो भी होगा न बहुत positive होगा ठीक है तो आपको सिर्फ acceptance mode में रहना है accept करना है क्योंकि यहां पर जो कुछ भी हो रहा है इस time पर divine की मर्जी से हो रहा है तो just accept everything क्योंकि अगर आपने surrender कर दिया है divine को कि आप जो भी करेंगे मुझे स्विकार है तो don't worry फिर वो आपके लिए वही करेंगे जो आपके लिए best होगा तो सिर्फ acceptance mode में रहें खोड़ा सा भी अपने आपको confusion में नहीं आने दें just accept everything और अगर हम बात करें हमारी divine feminines divine feminines की energy यहाँ पर बहुत ही peaceful harmony की energy inner union को enjoy करती हुई आपकी inner divine masculine and feminine energy पूरी तरह से harmony create कर रही है divine के साथ and yes आपकी यही harmony inner harmony की energy आपकी 3D life में भी आपको देखने को मिलेगी क्योंकि यहाँ पर union, 3D union भी आप लोगों की तरफ आप attract कर रहे हैं जैसे जैसे आप inner union अजीव कर रहे हैं आप देखेंगे कि 3D union automatically आपकी life में आप अजीव कर रहे हैं 3D union की तरफ आप आगे बढ़ रहे हैं और बहुत सारे आपके personal issues यहाँ पर resolve होने वाले हैं यह जो new door open हो रहा है आपके लिए बहुत सारी blessings लेकर आएगा अगर आपकी life में कुछ personal problems ही finance से related, job से related, career से related, family से related, बच्चों से related कोई भी तरह के अगर आपके personal issues से यहाँ पर resolve होंगे आने वाले time period में बहुत ही powerfully यह change आपको देखने को मिलेगा एक new beginning के energy में फामिना आने वाली हैं यहाँ पर और उनकी energy है जो बहुत high level पर यहाँ पर आप feel करने वाले हैं अपनी energies को बहुत high vibration में feel करने वाले हैं आने वाले time में जो भी महनत आपने की है आपका fruitful time मुझे दिखाई दे रहा है यह जो new door open हो रहा है आपके लिए इस full moon से आपके लिए fruitful time रहने वाला है आने वाला time अगर आप emotionally stuck थे emotionally disturbed है कहीं पर कुछ solitude में थी feminize बहुत जादा disturbed या emotionally overthinking कुछ अगर इस तरह की energies में हैं अभी भी feminize तो आप इन चीजों से move on कर जाएंगे बहुत सी चीजों में आपको clarity मिलेगी आपके masculine side से भी आपको बहुत सारी clarity मिलने वाली हैं जो कुछ hidden था आपसे hidden कुछ भी हो सकता है आपके अंदर की hidden powers भी यहाँ पर unlock हो सकती है maybe कुछ spiritual gifts आपके लिए आ रहे हैं आने वाले time में आप ही के अंदर की spiritual powers जो hidden थी आपसे illusions की वज़े से आप clear नहीं थे आप अपने intuition को नहीं follow कर पाते थे तो यहाँ पर बहुत सारी clarity मिली है because आने वाला जो हमारा 122L का portal है spiritual growth की तरफ लेकर जाता है आपको तो यहाँ मुझे दिखाई दे रहा है आपके अंदर की illusions बहुत सारी clear हो रहे है hidden चीज़े बाहर आ रहे हैं कुछ hidden truths आपके सामने आ सकते हैं past life से related आपको कुछ clarity मिल सकती है आपके past life की जितने भी birth रहे हैं वो हो सकता है आपको dreams में दिखाई दे या आपको इस time पर synchronicities बहुत strongly होंगी और बहुत ही clear आपको guidance मिलेगी ऐसा नहीं कि आप confused हों से देकर बहुत ही clear guidance आपको मिलेगी because यहाँ पर जो मुझे receive हो रही है na energies और blessings universe की तरफ से तो यहाँ पर clear guidance मिल रही है कि एक new door open हो रहा है जो आपकी spiritual growth को और ज़्यादा बढ़ाने वाला है divine की तरफ आपको और ज़्यादा आप देखेंगे आपका और ज़्यादा divine की तरफ surrender बढ़ता जा रहा है divine में और ज़्यादा faith बढ़ता जा रहा है उनकी तरफ आपका जुकाव बढ़ता जा रहा है आप बहुत ज़्यादा under से overwhelming feel कर सकते हैं suddenly आपको फाग चक्रा पे ऐसा फिल होगा कि पैटल्स ओपन हो रही हैं और unnecessarily आप बहुत रोना आना suddenly आप देखते हैं कि आप इश्वर के प्रेम में जब होते हैं ना क्योंकि यहाँ पर divine merging में फिल कर रही हूं फामिना इंसाइड से आप ऐसा फिल करेंगे कि अगर आप divine से connected हैं और आप उनकी energy को फिल करेंगे आपको रोना आसकता है suddenly बहुत ज़्यादा रोना आना आपको ऐसा पलपल महसूस होगा कि divine आपके आसपास है आपके साथ हैं उनकी energy को बहुत strongly फिल करेंगे और यही energy ना आपको suddenly आपको overwhelming फिल कराएगी कि आप बहुत रो रहे हैं क्योंकि आप बहुत gratitude की energy में आते हैं तो यह energy मुझे फामिना इंसाइड से receive हो रही है और यह बहुत ही beautiful harmony की energy है जो divine की blessings को आप इतना closely receive कर रहे हैं जो भी फामिना इंसे energy को receive करें हैं कमेंट्स में जरूर mention करें ठीक है और अगर हम बात करें हमारे divine masculine obviously अगर फामिना इंसाइड चेंज आ रहा है इतना powerful तो masculine कैसे पीछे रह सकते हैं masculine की life में powerful changes होंगे जो कुछ उनको impossible लगता था उन चीजों में changes देखेंगे वो masculine अगर confused होते थे कि यह तो होई नहीं सकता या मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता तो suddenly वो चीज उनकी life में हो सकती है sudden change जो शायद उन्होंने कभी belief भी नहीं किया होगा तो वो उनका belief system change कर सकता है इस तरह के changes masculine के life में दिखाई दे रहे हैं उनको लग पूरा support करने वाला है विकर यहां पर masculine जो है ना इनर analysis पर जादा उनका ध्यान है इस वक्त अपने आपको search कर रहे हैं अंदर क्या चल रहा है कहां गलत कहां सही कही पिछले कई दिनों से मैं यही energy masculine search से receive कर रहे हैं उनका thought of thought process पूरी तरह से change दिखाई देगा आपकी तरफ आप देखेंगे उनका सोचने समझने का तरीका पूरी तरह से change होने वाला है और यह change ऐसे ही नहीं है इसका reason यह है क्योंकि उनकी inner feminine energy जो है पूरी तह से vibrate कर रही है high vibration में अपनी inner feminine energy से compassion की energy में जैसे जैसे आ रहे है हाट चक्रा जैसे जैसे heal हो रहा है वो भी different kind of person आप पील करेंगे उनकी energies में changes intuition बहुत strongly उनकी work करेगी बहुत strong clear guidance उनको भी मिल सकती है divine की तरफ से बहुत सारे science, synchronicities यह सब चीज़े masculine side भी receive करने वाले है masculine को भी कुछ ऐसे dreams आ सकते हैं जो past life से related है या उनके connection से related है अपनी feminine से related कुछ clarity उनको भी मिल सकती है और major change एक मुझे यह दिखाई दी रहा है third party release, third party release यह जो word sentence है मुझे बहुत clear सुनाई दिया था तो यहाँ पर एक major आप देखेंगे कि इस connection में या जो भी आपका ये twin flame journey है जिस भी process पर है कुछ लोगों के cases में third party जो है पूरी तरह से end होती हुई दिखाई दे रहे हैं masculine जो है पूरी stability में आ रहे हैं तो emotionally वहाँ से अपने आपको पूरी तरह से end करते हुई दिखाई दे रहे हैं and communication definitely कुछ लोगों को communication receive होगा जो लोग no contact में है उनको communication barriers जो भी है आप लोगों के release होंगे और आप लोग देखेंगे एक smooth communication आपको मिलने वाला है आपके masculine side से जो भी लोगों के बीच में communication blockages थे वो सब heal होने वाली है और communication से related यहाँ पर बहुत सारी clarity जो है masculines को भी मिल चुकी है कि उन्हें कब क्या किस तरह से treat करना है अपने feminine को इसलिए बहुत सोच समझ कर अपनी बात को रखने वाली होना masculine तो communication blockage पूरी तरह से यहाँ से heal होंगे celebration का time दिखाई दे रहा है masculine celebration mode में आ रहे है celebrate करना चाहते है time spent करना चाहते है अपने feminine के साथ उन सभी painful situations को पूरी तरह से release करके एक new beginning की तरफ आगे बढ़ना चाहते है तो यह बहुत ही beautiful energy है जो मुझे receive हो रही है इस full moon से तो आप हो सकता है already this energies में हो नहीं तो आने वाले time में आप definitely this energies से resonate करने वाले हैं जिनसे पर resonate करें guys comments में जरूर mention किया करें और guidance यही है कि पूर्निमा है कार्टिक पूर्निमा है आप बंडे है सबसे बड़ी बात की तो आप pray करें महादेव से blessings लें उनकी कि आने वाला time यह जो आने वाला new door है आपके लिए बहुत सारी blessings opportunities हर एक field में आपकी love life में आपके career में आपके family life में ग्रोथ ही ग्रोथ ली कराएगा तो claim जरूर करें इस guidance वीडियो को इस energy update को और साथी साथ tarot channel है मेरा उसे भी subscribe कर लें guys description box में mention है उसका link और instagram पर भी follow कर लें thank you so much God bless you all love you all जैश्री महाकाल